Hello friends, मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे हैं moviestalk चैनल, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं एमसीयू के यूनिवर्स की आने वाली दूसरी series the Falcon and the Winter Soldier के फर्स्ट एपिसोड के First Reaction Review के बारे में, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि क्रिटिक्स की राय इसके पहले एपिसोड को लेकर क्या है और फैंस को इस बार एमसीयू के इस दूसरे शो से किस तरीके की उम्मीद लगाकर रखनी चाहिए, क्योंकि जैसी उम्मीदें एमसीयू डाई हार्ट फैंस ने वांडा विजन की सीरीज से लगा रखी थी, वो सीरीज स्टार्ट के कुछ एपिसोड्स में एमसीयू के यूनिवर्स की लगी नहीं रही थी, जिससे फैंस के बीच वांडा विजन की सीरीज को लेकर थोड़ी बहुत डिसअपॉइंटमेंट तो है ही। लेकिन मैंने मेरे पर्सनल ओपिनियन में यानी कि वांडा विजन की सीरीज के रिव्यू में ये बात पूरी तरीके से कंफर्म कर दी थी कि मुझे सीरीज पर्सनली कितनी ज्यादा पसंद आई है और आपको भी उस सीरीज को किस लेवल पर रखकर देखना चाहिए। लेकिन अब बात करें the Falcon and the Winter Soldier की सीरीज के बारे में, तो ये सीरीज अब क्रिटिक्स के अकॉर्डिंग इसके पहले ही एपिसोड से आपको पूरे एमसीयू की फील देने वाली है। कैसे, तो चलिए अब इन डिटेल्स में उसी पर बात करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट तो बनती ही है, जो कि है इस चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि falcon and the winter soldier की सीरीज को हमारे इंडिया में डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर हिंदी में रिलीज किया जाएगा और हाँ, बाकी दूसरी लैंग्वेजेस में भी। और ये सीरीज हमें उसी सेम दिन यानी कि 19 तारीख को डेढ़ ही बजे तक देखने मिलेगी, यानी कि वांडा विजन की सीरीज के टाइमिंग पर। और एक वीक एक ही एपिसोड को रिलीज किया जाएगा। और falcon and the winter soldier की सीरीज में हमें टोटल छह एपिसोड देखने मिलने वाले हैं अभी की कंफर्मेशन के हिसाब से, यानी कि ये शो बहुत ही जल्द रैप अप कर दिया जाएगा, वो भी सिर्फ दो महीने के अंदर अंदर। और ऊपर से शो का बजट एक फिल्म के लेवल का है, जिससे शो से जो उम्मीदें हैं वो इसके बजट के हिसाब से फैंस की अब काफी ज्यादा बढ़ गई है। लेकिन हाँ, कुछ लोगों का ये भी कहना है कि लोग वांडा विजन की सीरीज को देखकर जो डिसअपॉइंटमेंट हुए हैं, उस डिसअपॉइंटमेंट का असर falcon and the winter soldier की इस सीरीज पर देखने मिलेगा। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि ऐसा कुछ होने वाला है, क्योंकि दोनों ही सीरीज बिल्कुल ही अलग कॉन्सेप्ट पर बेस है, भले से ही यूनिवर्स एमसीयू का क्यों ना हो। ऊपर से कैरेक्टर्स को काफी अच्छी तरीके से एक्सप्लोर कर कर अगर इन सीरीज में फैंस के सामने प्रेजेंट किया जा रहा है तो उसमें बुराई ही क्या है। और अब क्रिटिक्स की बात करें तो क्रिटिक्स के अकॉर्डिंग ये शो आपको पूरी तरीके से एमसीयू के यूनिवर्स का फिर से दीवाना बनाने वाला है, क्योंकि इस शो की शुरुआत को ही एक काफी धमाकेदार एक्शन से किया गया है। और साथ ही साथ क्रिटिक्स का क्लेम एक छोटे से कैमियो का भी है इसके पहले एपिसोड में। और इसके अलावा लेंथ की भी कंफर्मेशन की गई है, जो इस शो की लगभग 45 मिनट्स की है। और इन 45 मिनट्स में 5 मिनट के क्रेडिट्स हैं और बाकी पूरे के पूरे 40 मिनट आपको एमसीयू का ये जबरदस्त कंटेंट देखने मिलेगा, वो भी बहुत ही ज्यादा क्विक पेस्ट में, जिस क्विक पेस्ट में कैरेक्टर्स के इंट्रोडक्शन और टाइटल के हिसाब से एक कैरेक्टर की स्टोरी को भी बहुत अच्छी तरीके से पहले टाइम लेकर एक्सप्लोर किया गया है। यानी कि यहाँ पर बात फैल्कन के कैरेक्टर की की जा रही है टाइटल के अकॉर्डिंग। और उसी के साथ साथ क्रिटिक्स की तरफ से ये भी कहा गया है कि ये शो हमें इन दोनों की दोस्ती दिखाने वाला है, जो फिलहाल तो है नहीं, और उसके चलते ये दोनों आपस में भी एक दूसरे पर ज्यादा ट्रस्ट नहीं करते, बात बात में एक दूसरे से ऐसे ही झगड़ते रहते हैं, जो हमने इसके ट्रेलर में भी देखा है। यानी कि इस शो में ये दोनों ही कैरेक्टर्स एक दूसरे पर ट्रस्ट करना सीखने वाले हैं, ठीक Captain America की तरह, जिन्होंने फैल्कन और विंटर सोल्जर पर बहुत ही ज्यादा ट्रस्ट किया था। तो वैसी ही बॉन्डिंग इस शो में भी क्रिएट की जाने वाली है। और अब एक और इंटरेस्टिंग चीज की बात करें तो क्रिटिक्स का दावा ये भी है कि हमें एमसीयू की तरफ से falcon and the winter soldier की सीरीज के जो भी सीन्स या फिर ट्रेलर्स दिखाए गए हैं उसमें से 70 से लेकर 80% तक के सारे के सारे सीन्स इसके पहले ही एपिसोड्स के हैं। जी हाँ, इस बात की भी कंफर्मेशन क्रिटिक्स की तरफ से की गई है। और आखिर में क्रिटिक्स की तरफ से एक थम्स अप कि अब इस शो की शुरुआत एमसीयू के एक अलग ही लेवल पर ले जाने वाली है। वेल, तब क्रिटिक्स की बातों की पूरी की पूरी सच्चाई तो 19 तारीख के दिन इसके पहले एपिसोड को देखने के बाद ही पता चलेगी। लेकिन जो भी हो, अगर क्रिटिक्स की तरफ से इस तरीके के रिएक्शन निकल कर आए हैं तो मार्वल्स के ट्रू फैंस के लिए ये सीरीज किसी ट्रीट से कम नहीं होने वाली। और इसके पहले First Reaction Review में क्रिटिक्स की तरफ से वांडा विजन की सीरीज को भी लेकर जो बात कही गई थी टोटल डिफरेंट की, वो भी बिल्कुल सच निकल कर आई थी। तो I hope इस बार भी क्रिटिक्स का दावा इस शो को लेकर कुछ वैसा ही हो। बाकी आप क्या सोचते हो falcon and the winter soldier के पहले एपिसोड को लेकर, उस बारे में मुझे कमेंट कर जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ अगर आपको मेरी ये मेहनत जरा सी भी पसंद आई है तो मेरे इस वीडियो को तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे इस टाइप के कंटेंट को अपने चैनल पर कंटिन्यू रखने की। और अब चलिए खत्म करते हैं वीडियो को यहीं पर। मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे थे moviestalk चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि इससे होता यह है कि मैं अपने चैनल पर जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करता हूं आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती है। इसलिए चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और मैं मिलूंगा जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए तो आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को एंजॉय कीजिए और टिल then bye.